नमस्कार प्रिय दर्शकों, आज के इस कार्यक्रम में मैं मकर राशि वाले जातकों को एक ही बात बोलना चाहूंगा कि 30 अप्रैल 2024 से आपके जीवन में बहुत बड़े बदलाव होने जा रहे हैं। जी हां, 2024 की ब्रह्मांड में सबसे बड़ी हलचल 30 अप्रैल 2024 से एक्टिवेट होगी और इस बड़ी हलचल का आपके जीवन में क्या प्रभाव देखने को मिलेगा, क्या-क्या लाभ की स्थितियां आपके जीवन में परिवर्तित होने जा रही है, यही विस्तृत जानकारी लेकर आज आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण कार्यक्रम है। बड़े सूक्ष्म शब्दों में बहुत 13 महीने की अवधि को आपसे अवगत कराने जा रहा हूं। इसे एकाग्र चित्तता से समझने का प्रयास कीजिएगा। आप बोर्ड पर एक कुंडली देख पा रहे हो जहां और कोई ग्रह नहीं, आपकी कुंडली में देवगुरु बृहस्पति की स्थिति आपको देखने को मिल रही है। मकर राशि मकर लग्न के आधार पर देवगुरु बृहस्पति क्या होते हैं, तो ये आपके पराक्रम भाव के स्वामी होते हैं, ये आपके द्वादश भाव के स्वामी होते हैं और प्रवेश करने जा रहे हैं आपके पंचम भाव में। इस स्थान पर देवगुरु बृहस्पति के कारकत्व को यदि आपने समझ लिया तो जो थंबनेल में मैंने लिखा है कि बहुत कुछ बड़ा होने जा रहा है, इसे आप अपने जीवन में घटित होता हुआ देख पाओगे। पहली अवस्था में समझिए देवगुरु बृहस्पति के कारकत्व में आता क्या है, तो ये धन के कारक ग्रह हैं, ये ज्ञान के कारक ग्रह हैं, ये बुद्धिमता चातुर्यमता के कारक ग्रह हैं, ये यश मान और प्रतिष्ठा के कारक ग्रह हैं, ये संतान के कारक ग्रह हैं, ये पिता के कारक ग्रह हैं। एक वैवाहिक स्थिति के अंदर एक पुरुष के लिए अपनी धर्मपत्नी के कारक ग्रह हैं और कन्या के लिए अपने पति के कारक ग्रह होते हैं और कारकत्व ग्रह अपना कभी भी नहीं छोड़ता है। ऐसी स्थिति में ज्ञान का कारक ग्रह ज्ञान भाव में प्रवेश करे तो सबसे पहला जो सर्वश्रेष्ठ लाभ अगर किसी को मिलेगा तो वो मिलेगा मकर राशि के विद्यार्थियों को। जी हां, विद्यार्थी जो कि अपने विद्या क्षेत्र में कहीं ना कहीं अपनी मेहनत के अनुसार रिजल्ट नहीं निकाल पा रहे हैं या फिर विद्या में ध्यान ही एकाग्र चित्त नहीं कर पा रहे हैं, कंसंट्रेशन की स्थिति कमजोर हो रही है, लगातार आप मेहनत कर रहे हो उसके रिजल्ट नहीं आ रहे हैं, इसमें देवगुरु बृहस्पति का बड़ा अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। अब इससे जस्ट विपरीत समझ लीजिए, क्योंकि ये संतान का भाव भी है। अगर आप मकर राशि के एक माता पिता हैं और संतान के करियर से रिलेटेड, संतान के विद्या से संबंधित किसी भी प्रकार का चिंता अवस्था का योग बन रहा है कि संतान पढ़ नहीं पा रही है, पढ़ रही है तो उसके रिजल्ट नहीं आ पा रहे हैं, उसका कंसंट्रेशन नहीं बन पा रहा है, उन स्थितियों से आपको मुक्त करवाने जा रहे हैं देवगुरु बृहस्पति। ये बुद्धिमता और चातुर्यमता का स्थान भी है और जब ज्ञान का कारक ग्रह बुद्धिमता चातुर्यमता के स्थान पर आए तो ये व्यक्ति की मेमोरी को बहुत शार्प कर देता है और आपकी बुद्धिमता चातुर्यमता के दम पर आप उलझी से उलझी चीजों को भी बहुत सहज तरीके से अपने पक्ष में सुलझा लेते हैं।
ये आपके लिए आकस्मिक लाभ का स्थान भी है, किंतु लाभ कैसा इसे समझना जरूरी है। लाभ कैसा तो ये पराक्रमेश हैं और पराक्रम भाव के स्वामी होकर आपके पंचम भाव में आए हैं। मेहनत करने के पश्चात लाभ की अवस्थाओं को यह स्थिति एक्टिवेट करती है। यहाँ एक बात आपको और अवगत करा दूं, इस समय में यदि शनि, शुक्र और बुध की स्थिति आपके जीवन में अच्छी बनी हुई है, कुंडली में अच्छी बनी हुई है, तो ही आप शेयर मार्केट, जुआ, सट्टा, लॉटरी इनके अंदर पैसा लगाने का प्रयास कीजिएगा। अन्यथा शेयर मार्केट में इस स्थान पर बैठकर ये व्यक्ति को शॉर्टकट रास्ते से पैसा नहीं कमाने देंगे। आने वाले तेरह महीनों में इसे जानना आपके लिए आवश्यक है। दूसरी स्थिति, जहां पर देवगुरु बृहस्पति आपके स्टमक का स्थान भी होता है और स्टमक के स्थान के ऊपर आपके द्वादश भाव हॉस्पिटलाइज खर्चे का स्वामी आकर विराजित हो रहा है, तो इस स्थिति के आधार पर पेट से संबंधित acidity, gastric, digestion problem, weight gain करने की स्थिति पर आपको विशेष ध्यान रखना होगा। अन्यथा खानपीन का ध्यान नहीं रखा गया तो ये आपके स्वास्थ्य को छोटा मोटा प्रभावित करते हैं और पेट से संबंधित समस्या को उत्पन्न करते हैं। मैं ग्रह के कारकत्व आपको समझा रहा हूं। विद्या के लिए बहुत अच्छा है, बुद्धिमत्ता के लिए बहुत अच्छा है, संतान संबंधित स्थिति के लिए बहुत अच्छा है। जिन लोगों को मकर राशि के कपल हैं उनको संतान प्राप्ति में विलंब हो रहा है तो उनके लिए संतान प्राप्ति का बड़ा अच्छा योग बनाएंगे, किंतु शॉर्टकट रास्ते से यहां बैठकर देवगुरु बृहस्पति आपको धन नहीं देने वाले हैं। जुआ, सट्टा, शेयर मार्केट, लॉटरी के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं करना है जब तक कुंडली के और ग्रह सपोर्ट नहीं कर रहे हों, और पेट का ध्यान रखने की आपको आवश्यकता रहेगी। देवगुरु बृहस्पति के हाथ में आपकी कुंडली में तीन दृष्टियां होती है, जहां बैठते हैं वहां से पांचवें घर को, सातवें घर को और नौवें घर को देखते हैं। एक, दो, तीन, चार, पांच, पांचवा घर है आपका भाग्य स्थान। देवगुरु क्या है तो आपके पिता के कारक ग्रह होते हैं और पिता स्थिति के आधार पर यह आपका पिता स्थान भी है। ये पिता सुख है, ये पिता स्थान है और इस स्थिति के आधार पर पिता के स्वास्थ्य में अगर कोई रुकावट देखने को मिल रही है, परेशानी को देखने को मिल रही है, उससे आपको मुक्त करेंगे। पिता से अंडरस्टैंडिंग रिलेटेड इशू देखने को मिल रहे हैं, वो समाप्त करेंगे। धार्मिक कार्यों में जो आपकी रुचि पिछले समय में हट सी गई थी उसमें पुनः से आपको जागृति देंगे। आकस्मिक लाभ, मेहनत के पश्चात आकस्मिक लाभ की गतिविधियों को एक्टिवेट कर कर यात्रा के आपके लिए बहुत अच्छे योग बना कर देते हैं। सप्तम दृष्टि से ये देख रहे हैं आपके एकादश भाव को, और एकादश भाव क्या है तो ये आजीविका का भाव है, ये धन का भाव है, ये आपकी अर्निंग का भाव होता है और ये जीव कारक ग्रह है। और जीव कारक ग्रह जब आय पर दृष्टि देगा, ये बाध्य होते हैं आपकी आय को बैलेंस करने के लिए। यहां मैं वृद्धि नहीं कहूंगा, आपकी आय की निरंतर वृद्धि की स्थिति को आप अपनी मेहनत से एक्टिवेट करोगे, इसे बैलेंसिंग देंगे देवगुरु बृहस्पति, तो आय की स्थितियों को अच्छा करेंगे।
ये आपके मनोरथों को पूर्ण करने की स्थिति के अंदर आपका सपोर्ट करते हुए पाए जाएंगे, किंतु मेहनत पराक्रम के पश्चात आपने सोचा कि मुझे गाड़ी खरीदनी है तो किसी के सहारे पर नहीं, खुद मेहनत कर कर आप गाड़ी कर खरीदने का प्लान करो। इसमें देवगुरु बृहस्पति आपका बहुत अच्छे से सहयोग करते हुए पाए जाते हैं। ये आपके बड़े भाई बहनों का स्थान भी होता है और बड़े भाई बहन आपके लिए माता पिता समान होते हैं और ये माता पिता के कारकत्व की अवस्था को दर्शाते हुए आपके कुटुंब परिवार की स्थितियों को बैलेंस करने का, क्योंकि मैंने कहा ये जीव कारक ग्रह है, आपकी कुंडली में कुटुंब परिवार को बैलेंस करने की जिम्मेदारी भी देवगुरु बृहस्पति के हाथ में होती है। तो बड़े भाई बहनों से यदि कोई अंडरस्टैंडिंग रिलेटेड इशू चल रहे थे, उनके स्वास्थ्य में, उनके जीवन में कोई उतार चढ़ाव बना हुआ था, इसको बड़ा अच्छा करते हैं देवगुरु बृहस्पति। और नवम दृष्टि से आपके लग्न को देखेंगे और ये क्या है, तो ये ज्ञान के कारक और आपका लग्न बनता है आपका स्वयं का व्यक्तित्व, आचार विचार, व्यवहार, स्वभाव, जो भी आपकी कुंडली का मुख्यगत अवस्था का योग दर्शाता है, इस स्थान से देखा जाता है। और जब ज्ञान कारक ग्रह आपके लग्न पर दृष्टि देगा तो आपके व्यक्तित्व की स्थितियां, आपके आचार विचार व्यवहार स्वभाव, इनकी स्थितियों में ज्ञान को घोलता हुआ पाया जाएगा और ये ज्ञान आपके डिसीजन की स्थितियों को बहुत स्ट्रांग करेगा। पिछले समय में जो आप लगातार कुछ ना कुछ गलतियां करते जा रहे हो और उसे करते ही जा रहे हो, स्टॉप नहीं कर रहे, अब आप देखिएगा 30 अप्रैल के पश्चात आपको अनुभूति होगी क्या मुझे करना है, क्या नहीं करना है, किस तरीके से मैं जीवन में आगे बढ़ सकता हूं, किस तरीके से पिछली गलतियों से समझकर सीखकर जीवन में एक अच्छा गोल प्राप्त कर सकता हूं, किस प्रकार मैं अपनी मेहनत के द्वारा स्वयं और स्वयं के परिवार को भौतिक सुखों से परिपूर्ण कर सकता हूं। और जब इस प्रकार के ज्ञान कारकत्व अवस्था का योग आपके व्यक्तित्व में घुलेगा तो निश्चित रूप से दिलाएगा आपको यश, मान और प्रतिष्ठा। इस स्थिति के आधार पर आपको देवगुरु बृहस्पति को कैसे बैलेंस करके रखना है ये जानना भी आपके लिए आवश्यक होता है। और इस अवस्था के आधार पर ओम गुरुवे नमः का जाप करना आपके लिए बड़ा अच्छा लाभ देगा। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना या सुनना, दोनों में से जो संभवत स्थिति बनती है इसे जरूर से फॉलो कीजिएगा। चलते फिरते ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करना एक अच्छी अवस्था आपके लिए बनाकर देता है। इसी के साथ अपने प्रातः काल में अपने इष्ट देव को, अपने देवताओं को प्रणाम कर कर, अपने पूर्वजों को प्रणाम कर कर सबसे पहले पूर्व प्रातः काल के अंदर उठते ही अपने माता पिता के चरण कमलों को स्पर्श कर कर उनका आशीर्वाद लेना प्रारंभ कीजिए।
इसी के साथ बड़ा अच्छा योग आपके लिए निर्मित होता हुआ पाया जाएगा। 24 गायत्री मंत्र का रोजाना जाप करें, सूर्य भगवान को अर्घ दें, आपके लिए बेहद अच्छी अवस्था का योग निर्मित होता हुआ पाया जाएगा। अगर मकर लग्न है आपका तो आप पुखराज नहीं पहनना है, पीली वस्तुओं का सेवन नहीं करना है, क्योंकि यहाँ गुरु महाराज जो होते हैं ये आपकी कुंडली के फेवरेबल ग्रह नहीं हैं। आपके कारकत्व के आधार पर अकारक होते हुए भी ये कारकत्व को बैलेंस करते हुए इन चीजों को मैनेज करने जा रहे हैं। ये आपकी कुंडली के कारक ग्रह नहीं होते हैं। ऐसे में अगर कोई आपको कहता है पुखराज पहन लो, बिल्कुल नहीं पहनना है। अगर कोई कहता है पीली वस्तुओं का सर्वाधिक मात्रा में सेवन करो, नहीं करेंगे। हम सिर्फ इनकी आराधना, जाप पाठ, पूजा कर कर देवगुरु बृहस्पति का आशीर्वाद लेंगे तो आपके जीवन में 30 अप्रैल 2024 से एक बहुत ही अच्छी गतिविधि का योग देखने को मिलेगा। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको पसंद आएगी। कल फिर से एक नई जानकारी लेकर आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।